नवजवान मित्रो स्वामी विवेकानंजी ने एक सो पचास में जेनतिनो अवर्ष है आ देश मा आजे पाण स्वामी विवेकानंनो नाम लेताच प्लीज मित्रो तमने मजाक मस्ति माटे क्लास्रूम मा टाइम मरशे प्लीज मने हेल्प करो तैंक यू दोस्तो एक सो पचास वर्ष पहला बंगाणनी भूमी पर धर जन्मेल एक नरेंद्र एने दुनिया नी अंदर एक चमतकार करयो समगर विश्वा by cameraman please प्रजाज भडशुका जगड़ो करवानों आपड़े मित्रो तुमारा कैमेरा गोटवाई कियो तो बेशो और स्टील कैमेरा वाना अंदर आवो तो आवी जाओ स्टील कैमेरा वाना अंदर आवी जाओ तो आवी जाओ शाबाश आओ दोस्तो आओ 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 जल्दी करो हजु अंदर आवी जाओ आपना संतोष मां हमारो संतोष रहे लोशे मेत्रो आखी दुनिया 9.11, 9.11 नी चर्चा करे छे आखी दुनिया नी नजरों मा अग्यार सप्टेबर नी घटना अंकाहिली पड़ी छे अनि 9.11 नी घटना अंकाहिली पड़ी एनू कारणे छे कि 2001 नी साल मा 21.2 सदीना प्रारम मा बिन लादे ने अमेरिका पर हुमलो करी ने त्याना निर्दोष नागरी कोने मौत ने घाट उतारे आता परंतु आस्ति लगभग सवासो वर्ष पहला अमेरिकानी धर्ती पर अडार सोने तानों अग्यार में सप्टेबरे हिंदुस्तान नों 22 पचीश वर्ष नों नवजवान भगवा कपड़ाधारी नवजवान जर अमेरिकानी धर्ती पर गयो तेर एनो पहरवेश जोईने दुनिया ने काउत्तोक थतु होतो लोको ने अचरस थतु होतो अने एने शिकागोनी धर्ती पर जईने विश्व धर्म परिशद ने संबोधन करियो अने भावनगर जिल्लाना लोको गर्वले कि भावनगर जिल्लाना महवाना एक गांधी एपने धर्म परिशद मा मोजूद अता अने विर्चन बै गांधी उपर एक पुस्तक पर लखाणूँचे अमारा मनिनगर ना एक स्नईय एलग्यूचे गांधी बिफोर गांधी अब भावनगर गवरव लेवी घटना छे अने ए धर्म परिशद मा हिंदुस्तान नो बाविस पचीस वर्ष नो नवजवान एले तमे कल्पना करीशको जो के तमारी उमर और एवक्ते विवेकानन नी उमर केटली पासे हसे आप पोतानी जातने जोडिने विचार करो के स्वामी विवेकानन ने विश्व धर्म परिशन मा दुनिया ना दिग्गड लोगों नी सामे भारत नो एक नवजवान सन्यासी जे भारत दुनिया भारत ने उपेक्षा करतू तो एक गुलाम भारत ना प्रतिनी ती हता दुनिया आखी भारत न नफ्रत्ती जोती हती एवा वातवर्णमा आ देशनों बाविस पचीस वर्ष नो एक सन्यासी उबोधे ने एम के ब्रदर एंड सिस्टर्स अफ अमेरिका अना वाग के सामरताच आ धर्म परिशद नी अंदर तालियों नो गड़गडार थयो मिनीटो सुधी तालियों नो गड़गडार बंदा थयो अने जे व्यक्ति ने समय आप्पा विजवप धर्म परिशद तयार नो थी यह आज साधुने सामभलवा माटे आतूर बनीव गएगे आखि दुनिया मां बंदूता भाई चाराणों संदेश आपयो अगर जो अमेरिका है अगर जो दुनिया है अडार सो ताणू अग्यारमी सप्टेबर ना स्वामी विवेकानना संदेश ने जिल्यो होत जीवी जाणे होत तोहुं विश्वास्थी कवशू कि 2001 ना अग्यारमी सप्टेबरे बने ली अधुर घटना न बनी होत आप भैंकर आतंक नी घटना न बनी होत हतो कि हुँ मारी भारत माता ने जगत गुरुना स्थाने बिराज मान थोएली जोवुँ छो मारी भारत माता ने विश्व गुरुना स्थाने बिराज मान जोवुँ छो अने हमने कई तो मने सो युवकों आपो दुनिया ने बदली बतावीश युवकों माटे केटलो बतो भरोसो हतो एमना एक वाक्य माथी प्रतिमिंबित थाई छे बायो बेनो कम नसिबे स्वामी विवेकाने जिनू सपनों जो अधूरू छे सु एक सो पचास में जैनती उजवता हो ये त्यारे स्वामी विवेकानन आए सपना पूरू करवानों संकल्प आजनी विवापेडी लई शके सुछ जगदगुरु स्वामी विवेकानन जै भारत माता ने जगदगुरु बनावा मागता हो ता जै काम आजे दोडश्वमी जनती उजे उजवी त्यारे बड़ा दूरू हो ये त्यारे हिंदुस्तान ने नेत्रूत पे करे के न करे गुजरात ने युवा शक्तिया करीश केम चे ये वो मारो विश्वास है दोस्तो भाईयो बैनो दुनिया मा हिंदुस्तान आजे सौथी युवान देश चे आखु विश्व ब्रुद्रत्व तरफ आगल वदी रहुचे एक मात्र भारत देशे वोचे जे युवानी तरफ आगल वदी रहुचे पांसटका जनसंख्या देश नी पांत्री स्वर्षकता निचे निउम्मर नीचे तमारा माती कोईने युरोप जमान आउसर मले होए अत्वा टीवी पर तमें युरोप ना द्रश्व जुओ या इंटरनेट पर ती युरोप ना द्रश्व सोधी काड़ो तो तमें जोजो बस मां ट्रेन मां रस्ता मां जता आवता वुरुद्ध लोकों नी वनजहार होए कोई युवक ने जोवो होए तो तमारे रहा जोई पड़े काटला बदा वुरुद्धो जाए क्या एक युवक देखाई छे आटलू बदू वुरुद्ध तोनू बातावाण छे एक मात्र हिंदुस्तान एवुश है कि जेना पांसट टका लोको पांत्रिस्ती नीचे निउमर नाश है जो हिंदुस्तान ना बेपाज हजार वुवको अमेरिकानी अंदर जाए इन्फर्मेशन टेक्नलोजी आईटी कॉम्पूटर नी दुनिया मां पग मुके अने समगर विश्वने चकीत करी देता होए समगर विश्वने गेलू लगारता होए तो भाईयों बेनो आमारा गुजरात नो इवान दुनिया मां नवापरा करवो केम न करी बतावे ये सपना साकार करवानों वक्त आभी गरो छे मेत्रों इवान गे होई चे जे नामा सपना जोवानों सामर्त होई चे अने सपना साकार करवा माटे जात खपावी देवानी तयारी होई चे देश ने आवश्यक्ता चे नव जवाना उजवल सपना जोता था है देश ने आवश्यक्ता चे नव जवानों सपना ने साकार करवा माटे जिंदिगी खपाव माटे कोशिश करता हो है हमना ओलेंपिक नी रमतो थाई आवडों मोटो देश त्राण के चार माण पदक लईने पाछो आवे अन्य जारे पदक लईने पाछो आवे तेर देश एक बिजाने टिकां करे कि देश नी आबरू जाये चे डिकनू जाये चे भलानू जाये चे चापा वाला अलोच ना करे टीवी वाला अलोच ना करे नेताव अलोच ना करे आवडवे नी जग्याए हसे हसे भाईयों मैंनो क्याक्थी तो शरुवात करवी जोई है क्याक्थी तो प्रयास करवो जोई है शाम आटे भारत रमद गमत ना छेत्रे पोता नू योगदान न करे स्वामी विवेकानननू सपनू हतो यह मने युँग कोई पुछी हतो कि हमारे योग साधना करियो है पड़मात्माने प्राप्त करवो तो शू करवो जो ये है तेरी स्वामि फिवे काने कह जोत् Earn YOU तकर मारे कश्यों करवाने जरू नदिए जाओ फुटबाल रहो फुटबॉल रहो परमाथ मा Η miejsce कर दो किसे क्षामि विखानंदे फुल रहाने क्वाने कवुत आपने फुटबॉल नरा है बले क्रिकेट रहा है रमियुतो घरा आखो दड़ो टीबी सामें बेशी रहा हुई है तो जिंदिकी के भी थाई जैसे भाईयों अपने खेल महाकुम नो एक अभियान चलाई हूँ अडार लाग युवकों ने मैदान मान रबत्वा उतारया गुजरात अडार अजार गामों मा खेल कुद्धिस परदाओ करी शाना मा खेल लुक चरित्र उभू करवानी कोशिश करी मारोस पस्त मच्छे भाईयों समाज जीवन स्पोर्ट्समें स्पिरिट वगर चाली न शके परिवार पन स्पोर्ट्समें स्पिरिट वगर चाली न शके परंतु कुटुम होई के समाज होई संगधन होई के राजकिये पक्षो होई जो स्पोर्ट्समें स्पिरिट लावू तो स्पोर्ट्स बिना स्पोर्ट्स पर प्रिट पन्ना आवे आप स्पोर्ट्स ने बढ़ाओं मलो जो यह अने ध्यानवाराकी ने राज्य सरकारे स्वामी विवेकाननजी ने एक सो पतादमी जेनती ने युवाश्चक्ती वर्ष तरीके उजवानू नक्की करूँ जे अनि युवाश्चक्ती वर्ष तरीके उजवाली आश्वामी विवेकाननजी ने जेनती ने गुजरात ना तेर हजार गामों मा विवेकानन केंद्र उभा करवा अनि आ विवेकानन केंद्र द्वारा नव जवानों ने रमत गमत माटे प्रोश्चाहित करवा अनि गुजरात न केंद्र नी टीमोने आ युआ परिश्यदों माहूं बोलावी ने क्रिकेट नी कीट अने वॉलीवल नी कीट आपनोचु गामो गाम जवान पेडी खेल कुदना मैदान मा उत्रे अने दिरे दिरे एमाथी खेल महाकुम बलवत्तर बने रमत गमत निस्परधाओ थाए योग्य खेलाडियों मैदान मा आउता थाए जरूर पड़े तेया ट्रेनिंग नी व्यवस्ता आए यहने आपने बाढ़ा पी उछे बाईयों बेनों मैं सपनों जोई उछे अने एक स्पोर्स उनिवर्सिटी बनावानों आपने निर्णे करयो छे गुजरात नी अंदर अलग स्प मैं थोड़ा दिए उस पहला जाहरात करी थी आउनार अवर्ष्मा गुजरात नी अंदर दरेक जिल्ला मां एक स्पोर्ट स्कूल सुरू करवा माउशे जे विद्यारतियों ने रमद्गमत महरास से एमने डमास से लिए बस साथे अवे इने रमद्गमत महरास होए कुछ मिडिया के मित्रों की प्रार्थना है कि मैं हिंदी में बोलू दोस्तों गुजरात अकेला प्रदेश ऐसा है जहां से सकारात्मक खबरे पहुँचती है और इसलिए मिडिया वाले भी कहते हैं कि अच्छी खबरों के लिए सकारात्मक समाचारों के लिए हिंदुस्तान में एक मात्र गुजरात बचा है आप हिंदी में बोलिये क्योंकि दिली से जो खबरे आती हैं वो रोने वाली खबरे आती हैं आशू बहाने वाली खबरे आती हैं दिल को दर्द पहुँचाने वाली खबरे आती हैं निराशा को जन्म देने वाली कब्रे आती हैं अगर गुजरात के प्रयासों से देश के आंसु अगर पहुंचे सकते हैं गुजरात के प्रयासों से निराशा में डूबे देश को एक राज्य का कारिय अगर आशा देता है तो उस कर्तविब को भी निभाने के लिए अगर हिं हिंदी भाषा काम में आती हैं तो जो प्रार्थरा मीडिया के मित्रों ने की है उसको स्विकार करते हुए मैं आगे की मेरी बात हिंदी भाषा में बताने का प्रयास करूँगा भाष्यों बेनों हर जिले में एक स्पोर्ट स्कूल एक स्पोर्ट स्कूल ताकि जिस विद्यार्थियों को पढ़ने में रुची नहीं है बैटो मित्रों बैटो जिन विद्यार्थियों को पढ़ने में रुची नहीं है लेकिन कौशल्य है उनको वो अवसर देते हुए उनके उस सामर्थ का उप्योग करते हुए उनको आगे बढ़ाने का काम ये स्पोर्ट स्कूल में हो उनका अलग सिलेबस हो और उसमें पढ़ने वाले बच्चों को दस्वी और बारवी समकक्ष कैसे पढ़ाया जाए उनको कालेज के अंदर स्पोर्ट उनिवर्सिटी में कैसे बेजा जाए और भारत को उत्तम प्रक प्रकार के स्पोर्ट्समें कैसे मिले उस दिशा में काम करने का इस स्वामी विवेकर रंजी की 150 वी जैन्ती पर हमने संकल्प किया है भायो बेहनों जिस प्रकार से खेल कुद को बढ़ावा देने के आवशकता है उसी प्रकार से मेरे नवजवानों को डिगनिटी की भी आवशकता है आज एक फैशन हो गई है पुराने पेड़ी के लोग हर दिन नई पीड़ी को कोस्ते रहते हैं इन नवजवान बिगड़ गए हैं इन नवजवान ऐसे हो गए हैं ये नवजवान वैसे हो गए हैं और ये काम आज हो रहा ऐसा नहीं सदियों से चल रहा है जब मैं छोटा था तो मेरे बाप दादा कहते थे नवजवान बिगड़ गए मैं बड़ा हो गया तो मैं भी नवजवानों को कह रहा हूं बिगड़ गए भाई और बेहनों नव जमानों के सामर्थे को समझने की आवस्षक्ता है उनकी सबस्क्राइब करने की आवस्षक्ता हैं और इसलिए हमने एक के बाद कदम उठाएं एक जमायर था किए बढ़ने वाले विद्यार्ति, उन आईटीयाई के विद्यार्तियों के प्रती ऐसे नफसरफ से देखा जाता था, यह आईटीयाने कुछ नहीं, आईटीयाई है, देखा, याने कुछ है नहीं ऐसा भाईयों बेनों जबकि वो टेक्निकल फिल्ड का मौनिफर्टरिंग की दुनिया का इस सबसे महत्वपूर्ण काम करने वाले आईटी आई के विद्यारती रहते हैं आईटी आई से पढ़कर के निकले हुए रहते हैं लेकिन पता नहीं क्यों यह आईटी आई को बिलकुल ऐसा मान लिया है यह तो बेकार है भाईयों बेनों हमने एक बहुत बड़ा फ्रेण फैसला किया कि आठवी कक्षा पढ़कर के जो नवजवान आईटी आई कर रहे हैं उन नवजवानों को दस्वी कक्षा के समकक्ष मान लिया जाएगा जो दस्वी पढ़कर के बाद दो साल आईटी आई करते हैं उनको बारवी कक्षा के बराबर मान लिया जाएगा और जो दस्वी कक्षा तक मान लिया गया वो अप उने आप 12 वी के अग्जाम दे सकता है, जिसको 12 के समकर्शमा लिया गया, वो डिपलोमा के एंजिनेरी में पढ़ाई के लिए जा सकता है, वो डिगरी एंजिनेरी में जा सकता है, उसके भाविश्य को दरवाजे नहीं लगेंगे, यह निरने करना पड़ता है, भाईयो बेर सिवार में एक बच्चा मावाप के खारण बता दिया तुम आर्टS में जाो या बच्चे को बता दिया तुम साइंस में जाओ वो बेचारे को समझ नहीं होती हaters उस सम modular करणे की और आर्टS में दाखिल हो जाता है साइंस में दाखिल हो जाता है और एक साल पढ़ने के बाद उसको विचार आता है कि ये मुझे जा मैं दाइड में हुआ हूँ इसमें तो मेरी रूची नहीं मेरी रूची तो उस सब्जेक्ट में है सरकार के नियम कहते हैं कि तुम आप आश्का पढ़कर क्या हो तुमको बीएव होना पढ़ेगा गुजराती लो अं और बारवीक पक्षा भले उसने आर्ट में पास की हो कॉमर्स में की हो लेकिन थोड़े समय के बाद उसको ध्यान में आता है को बिजी फिजिक्श में काम कर सकता है बायोलोजी में काम कर सकता है तो वो अपनी धारा बदल करके आराम से उसमें एडमिशन ले सकता है और लिए बार निड़े हुआ है नव जवानों के भाग्य को कैसे बदला जा सकता है उस दिशा में हमने प्रयास किया है भायों बेनों आज जब मैं आपके पास आया हूं स्वामी बिवेकानजी के 150 भी जहनति है मना रहे हैcji तब मैं आपके सामने तीन महतवपुन गोष्णा भी करना चाहता हूं तीन महतवपुन गोष्णा है आपके सामने करना चाहता हूं एक भावनगर जिले से सीधे सीधी जुडि हुई है मैं महुआ के लोगों को अभिनदन करता हूँ सालों से महुआ नगरपालिका के लोग वहां के लोगों के सुखाकारी के लिए एक अस्पताल चलाते थे बहुत सालों तक चकलाया एक नगरपालिका के लिए अस्पताल चलाना बहुत ही महंगा काम होता है बड़ा खर्चिला काम होता है अम्दाबाद मुंस्पल कॉर्परेशर बियस अस्पताल चलाती है उनको कितना आर्थिक परिशानिया रहती है उससे मैं भली भाती परिचित हूँ इसलिए महुआ नगरपाली का को काफी बोज उठाना पड़ता था इस महुआ की अस्पताल च 200 बेड़ की अस्पताल है लोगों की सेवा करती हैं लेकिन आर्थिक रूप से हम चला नहीं पायते हैं क्या गुजरात सरकार इसका जिम्मा उठाने के लिए तयार है मैंने का भाई इतने सालों तक आपने इतना पवित्र काम किया है आज अगर आप मुश्किल में हैं तो मै राज्य की तरफ से कहता हूँ आज से जिम्मेबार इमाम उठाते हैं भाईयो बेनों हमने निर्ने किया है कि वो महवा की अस्पताल को अच्छे डंग से चलाये जाए राज्य सरकार उसका जिम्मा उठाएगी इतना ही नहीं डिस्ट्रिक लेवल की अस्पताल का जो हैं वो महवा की अस्पताल को दिया जाएगा गुजरात गांधी नगर के खजाने से यह महवा की अस्पताल को चलाये जाएगा दूसरी गोसना मैं करना चाहता हूँ भाईयो बेनो हमने 2001 में आने के बाद सिक्षा की और बल दिया गाउं के अंदर बच्चे स्कूल में दाक 65,000 करीम नए कमरे बनाए कमरे बनाए इस बच्चे बढ़ने लगे तो फिर बात आई पर टीचर की भरती करो करीब डेड़ लाग टीचरों की भरती की कमरे बनाए फिर बात आई कि मध्यान भोजन के लिए तेरा बज़े जादा देना पड़ेगा वो भी दे दिया उसके ब बात आई कि इस बच्चों के लिए कॉम्पुटर लेव होनी चाहिए हमने कॉम्पुटर लेव बनाई ये बच्चे पढ़ने लगे लेकिन अब वो बच्चे बड़े हुए हैं दसवी पक्षा पास हो करके आगे निकले हैं अब क्या करना क्या उनकी शिक्षा वहीं रोग जाएं भाईयो बहनों जिन बच्चों को स्कूल ले जाने के लिए मैंने उंगली पकड़ पकड़ करें के गाउं गाउं घर गर गया हूं मेरी सरकार गई हैं मैं उन बच्चों को आहा सहाय नहीं छोड़ सकता हूं उनको आगे कि शिक्षा की जिम्यवारी भी मैं लेने के लिए तैयार हूं और इसलिए ये जो गाउं के बच्चे हैं जिनको दोजार एक में दो में उंगली पकड़ करके हम स्कूल ले गए थे वो बड़े हुए हैं अब वो आगे पढ़ना चाहते हैं लेकिन गरीब है शेहर में जाए तो कहां जाए रहे तो कहां रहे इन मेरे न टू नए होस्टेल बनाएंगे 62 नए होस्टेल 32,000 नौजवानों को रखने के लिए मैं ववस्ता खड़ी कर रहा हूं 32,000 स्टूडेन को में तरो पचली 50 साल में इतना बड़ा काम नहीं हुआ है क्यों गाउं के गरीब परिवार के बच्चों को उनकी सिक्षा रुकनी नह ने देने किया है एक तीसरा काम भी मैं आज गोशना करना चाहता हूं इसके लिए मैंने आलरेडी बजेट में 100 करोट रुपिया डाल दिये यानि यह मैं कांगेज नहीं बाट रहा हूं यह जो काम कर रहा हूं इसकी ख़बर दे रहा हूं आपको और एक तीसरा काम भी मैं बताना चाहता हूं जिस प्रकार से गुजरात विकास की यात्रा में आगे बढ़ रहा है हमारी माताएं बहने नवजवान बेटियां बेभी गुजरात की विकास यात्रा में बुरुसों से पीछे नहीं है नवजवानों से पीछे नहीं है वो अपना गर छोड़के गाउं छोड़कर के उद्योग धंदों में नोकरी करने जा रही हैं काम करने जा रही हैं लेकिन उन बच्चीयों के लिए रहने की कठिनाई होती है गाउं तो छोड़ने को तयार है शहर में जान करके कार खाने में एक पुरूस के बराबर अपना दाइत्वा निभाने का सामर्त है लेकिन रहने के लिए प्रबंद नहीं है भाईो बेनों ये प्रगति की निशानी है उसके लिए आवश्चक्ता हैं खड़ी करनी पड़ती है ये मेरी नवजवान बेटियां जो अब नोकरी के लिए घर छोड़कर के बाहर निकलिये उनके लिए वर्किंग बुमेन हॉस्टेल का नेटवर्ट खड़ा किया जाएगा और दस हजार ऐसी नवजवान बेटियां रह सके और जो कुछ लूँ कुछ कमाती धमाती है दस हजार लोगों की विवस्टा वाले हॉस्टेल का नेटवर्ट जहां जहां उद्द्योगों की संभावना है उद्द्दिक में खड़ा किया जाएगा ताकि ये बेटियां भी गुजरात के विकास में सक्रिय भागिदार बने और प्रगति की और आगे बड़े नवजवान मित्रों में आपसे पूछना चाहते हैं स्वामी विवेकानन जी शिकागों गए थे अठारा सो तानू में 1893 और भाईयों मेरा एक साव भाग्य रहा है मैं बच्पन से विवेकानन के प्रती आकर्शित रहा हूं मेरे मन मंदीर पर विवेकानन जी का बड़ा प्रभाव रहता है 1993 जब विवेकानन जी के उस भाशन के 100 साल हुए थे तो अमरिका में उसका शताब्दी समारों बनाया गया था और ये मेरा सवभाग्य था उस नरेंद्र के उस भाशन की सताब्दी के समारों में शिकागों के उस समारों के अंदर जाने का मुझे सवभाग्य मिला था और उस भाशन का क्या प्रभाव था वो उस समारों के अंदर 100 साल के बाद भी अनुभव किया जा रहा था कि भाईयों बेनों आजकल नेता अमेरिका जाते हैं तो क्या करके आते हैं कि भीवेकानन जी गए तो क्या करके आए देश का गवरों बढ़ा के आए मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ जवाब दोगे दोस्तों क्या ये गांधी का गुजराथ है ये महत्मा गांधी का गुजराथ है ये सरदार पटेल का गुजराथ है ये स्वामी दयानन सरस्वति का गुजराथ है पक्का पक्का और कोई कहे रावन का गुज्राद है तो आपको कैसा लगेगा आपको कैसा लगेगा ये गांधी का अपमान है ये सरदार पटेल का अपमान है ये महर्शी दयानन सरस्वति का अपमान है कि गुज्राद को इस प्रकार से विदेश की धर्ती पर जाकर के अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए गुज्राद को बदराम करने की कोशिश हो रही है ये दुरबांगे है देश का भाईयों बेनों कल प्रदान मंतРИ जो जो दिननें कीए हैं ये दिननें चौकाने वाले हैं अब किराना कौन बेचेगा विदेशी लोग चाहें कौन बेचेगा विदेशी चावल कौन बेचेगा विदेशी गेहूं कौन बेचेगा हल्दी कौन बेचेगा मिर्ची कौन बेचेगा इसके लिए विदेशियों के लिए दरवाजे खोल दिये हमारे देश के छोटे छोटे व्यापारियों के दुकानों पे ताले लग जाएगे मिक्रों कि यह निर्णाय दिल्ली में बैठी हुए सरकार ने किया है कि दूसरा निर्णाय किया है मल्ट्री ब्रांड उसके लिए उन्होंने दिरवाजे खोल दिये हैं आप कल्प ना कर सकते हो कि भावनेगर के अंदर अगर दो चार्ट कारीगर है वो बेचारे छा बना करके बेचते हैं उनकी रोजी रोटी चलती है अगर विदेश से चाहिनीज बनावट का च्छाता यहां आ गया तो यहां जो च्छाता बनाता है वो बिकेगा उसकी कारखाना चलेगा उसके हर नोकरी करने वाले पांच-पंदर लोगों को रोटी जाएगी बताइए य पत्री के कल के निर्णे के कारण चोटे-चोटे कारखाने बंद हो जाएंगे क्योंकि वो जो उतपादन करते हैं उससे सस्ती चीजें दुनिया के देश यहां पटक देंगे और यहां का माल बिकेगा नहीं वो कारखाने बंद हो जाएगे और नवजवान आप लोग बेरो वकरी नहीं मिलेगी यह पाप उन्होंने किया है और दूसरा कि किराने के व्यापार में विदेश को लाकर के छोटे-छोटे किराने के व्यापारियों के दुकानों को ताला लगा दिया गया है और प्रदानमंत्री पिछले आठ साल में मैंने प्रदानमंत्री को रिड़ी की ह भी मिडिया ने भी लखा मनमहोंच सेंग सिंगम हो गए सिंगम वो दो कौन सी घटना है एक मार जब अमरीका के साथ न्यूक्लियर की ट्रिटी कर रहे थे और उनके सारे साथ ही दल विरोध कर रहे थे जब प्रष्टाचार की बात आती है तो वो कहते हैं कि एक कोईलिशन का धर्म मुझे मजबूर करता है कि मैं कुछ नहीं कर पाता हूँ ये छोटे-छोटे दलों के दबाओ के कारण मैं कुछ कर नहीं पाता हूँ लेकिन जब अमरीका की ट्रिटी की बात आई तो उन्होंने कहा मेरी सरकार जानी है तो जाए ये काम में करके रहूंगा उसी प्रकार से दूसरा वो भी विदेश्यों के लिए उन्होंने किया कि अगर विदेश्यों को कुछ हिंदुस्तान पर कबजा करना है व्यापार रोजगार पर कबजा करना है तो मेरे रासाती दल नाराज हो जाएंगे तो भी मैं दिनने करूंगा और कल तो ये भी कह दिया कि एक कठोर फैसले लेने पड़ेंगे और हम मरेंगे तो भी लड़ते लड़ते मरेंगे मनमोहन सिंग जी रातो रात सिंगम हो गए मरते मरते लड़ते मरेंगे अरे मनमोहन सिंग जी आपकी हड़ी में वो दम नहीं है कि आप लड़ते लड़ते मरेंगे आपको तो बोला चाहिए मरते मरते लड़ेंगे मरते मरते लड़ेंगे आप भाव्यों भेनों ये निर्णे हिंदुस्तान के नव जवानों के लिए संकट पैदा करने वाला है और मैं प्रधान मंत्री जी आपको एक तीखा सवाल पुझता हूँ आए भावनगर की पवित्र धर्ती पर से पूछ रहा हूँ प्रधान मंत्री जवाब दीजिए ये विदेश के व्यापारियों को हिंदुस्तान में प्रवेश दे रहे हैं आप उसमें इटली के व्यापारी कितने परसंटेज होंगे ये देश जानना चाहता है देश जानना चाहता है कि इटली के कितने व्यापारी होंगे जो हिंदुस्तान में माल बेचने के लिए हिंदुस्तान के मेरे व्यापारियों की दुकाने बंद करके वो इस व्यापार का कबजा करने वाले ये देश जानना चाहता है मेरे पास गंभीर सवाल है और प्रदान मंत्री का दाई तो है, वो देश को जबाब दे कि कौन इटली के व्यपार्यों है, जिनको इसका लाब मिलने वाला है कितनी संख्या में वो इटली के व्यपारी है, जो इसका फाइदा उठाने वाले है, कितने इटली के व्यापारी हैं जो FDI ला करके ये किराने के दुकाने चलाने के लिए यहां बैठने वाले देश जानना चाहता है प्रदान मंत्री आपको जवाब देना पड़ेगा मेरे नवजवान मित्रों दिल्ली में बैठी हुई सरकार से आपका भाग्य नहीं बदल सकता है ये देश को डुबोने वाले माहोल है आप कल्पना कर सकते हो देश कहां जा रहा है पहले सुनते थे सोने में चोरी हुई पहले सुनते थे चांदी में चोरी हुई पहले सुनते थे हिरा जवरात में चोरी हुई क्या कभी सुना था कोईले में भी चोरी हो हीरा जबरा सोने की चोरी तो गले उतरती है कोईले की चोरी अरे आपके घर के बाद कोईले की बोरी पड़ी होगी तो भिकारी गरीब भी वहां से गुजरेगा कोईले को हाथ नहीं लगाएगा ये दिल्ली की सरकार भाईयो भेनो देश तबाही के बंजर के और जा रहा है हमने गुजरात को बचा के रखा है मेरे नवजमान मित्रों मैं आपके हाथ में ऐसा सम्रुद्ध गुजरात देना चाहता हूँ मैं आपके हाथ में ऐसा सुखी गुजरात देना चाहता हूँ ताकि आपके बाद की पीडियां भी सूख और सांती के साथ जी सके और स्वामी विवेकानन के सपनों को साकार करने के लिए हम प्रयास करते रहे इसी एक अपेक्षा के साथ इतनी बड़ी मात्रा में इतनी सिस्त के साथ ये द्रश्य अपने आप में अजब है मैं नौजवानों को नमन करता हूँ मुझे गर्व होता है कि मेरे गुजरात के पास ऐसी युवा शक्ति है सिस्त है अनुशाशन है जजवावी है भाईयो बहनों आप ही इस देश की आने वाली कल है आप ही गुजरात की आने वाली कल है ये मेरा भरोसा है आईए स्वामी विवेकानन जी के सामने खड़े हो करके मन में संकल्प लेकर के हम भी गुजरात के लिए कुछ करेंगे हम भी दरिद्र नाराइन के लिए कुछ करेंगे हम भी समाज के लिए कुछ करेंगे उस सपनों को लेकर के आगे बढ़े मेरे साथ बोलिए भारत माता की दोस्तों ऐसे नहीं नवजवान भारत मा की जय बोले शिकागों तक पता चलना चाहिए कि हमारे वीज़ पुरुष को भारत माता की भारत माता की भारत माता की